नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। uttar pradesh और पंजाब समेत पांच राज्यों में अब विधानसभा चुनाव होने में दो महीने से भी कम का वक्त बचा है। ऐसे में सभी राजनीतिक धुरंधर जोर शोर से चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। आज यूपी में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ धुआंधार प्रचार करेंगे। वहीं पंजाब के पटियाला में आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल शांति मार्च निकालेंगे। जानिए आज यूपी पंजाब में कौन नेता कहां रैली करने वाला है, तो हम आपको बता रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज अयोध्या में रामलला के दर्शन करेंगे और राम मंदिर निर्माण स्थल का निरीक्षण करेंगे। इसके बाद अमित शाह बरेली में रोड शो भी करेंगे। इस दौरान अमित शाह बरेली में बीजेपी जन विश्वास यात्रा के दौरान आयोजित विशाल जनसभाओं को संबोधित करेंगे। दिल्ली के सीएम और आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल के पंजाब दौरे का आज दूसरा दिन है। केजरीवाल के नेतृत्व में पटियाला शहर में पंजाब के अमन और शांति के लिए शांति मार्च निकलेगा। पार्टी के मुताबिक ये मार्च पंजाब की शांति और समृद्धि के लिए समर्पित होगा। मार्च सुबह साढ़े ग्यारह बजे के करीब पटियाला के शेरावाला गेट से शुरू होगा। देश के दूसरे राज्यों के साथ साथ uttar pradesh में कोविड 19 के बढ़ते मामले डराने लगे हैं। गुरुवार को यूपी में कोरोना के एक मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही अब राज्य में कुल सक्रिय मामलों की संख्या 645 तक पहुंच गई है। वहीं पिछले 24 घंटों में 21 मरीज डिस्चार्ज भी हुए हैं। 24 घंटे के भीतर राजधानी लखनऊ में कोविड के 26, नोएडा में 38, मेरठ में 27, महाराजगंज में 19 और गाजियाबाद में 17 नए मामले सामने आए। वहीं पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, दिल्ली के भी यही हाल है। उनके आंकड़े क्या है आपको बता देते हैं। पश्चिम बंगाल में गुरुवार को कोविड 19 के 2128 ताजा मामले दर्ज किए गए, जो राज्य में बुधवार को दर्ज किए गए केसों के लगभग दुगना है। राज्य में आज दर्ज किए गए ताजा मामलों में से 1000 से ज्यादा केस अकेले कोलकाता के हैं। उधर बिहार में पिछले 24 घंटों के भीतर और 132 लोग कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए। राज्य में सक्रिय मामलों की कुल संख्या 333 हो गई है। इसके अलावा गुरुवार को पटना के किदवईपुरी इलाके में पहला ओमिक्रॉन का मामला सामने आया। यहाँ 25 वर्षीय शख्स कोरोना के नए वेरिएंट से संक्रमित निकला है। उसका सैंपल 25 दिसंबर को दिल्ली भेजा गया था और शाम को रिपोर्ट आई। वहीं दिल्ली में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 1313 केसेस सामने आए हैं। मई के बाद राजधानी में एक दिन में मिले सबसे ज्यादा केसेस हैं। हालांकि इस दौरान 23 लोग ठीक हुए। राजधानी में एक्टिव केस 3000 से ज्यादा हैं। दिल्ली में कल 923 केस सामने आए थे। भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने बताया कि दुनिया भर में दो दशमलव छह आठ करोड़ एक्टिव केसेस हैं। हर दिन औसत 10 लाख मामले हैं। उनतीस दिसंबर को दुनिया भर में कोरोना के 17 लाख केस सामने आए। अमेरिका में इसके 28.8 प्रतिशत, ब्रिटेन में 12.5 प्रतिशत, फ्रांस में 10.1 प्रतिशत, स्पेन में 6.7 प्रतिशत केस मिले हैं। भारत में मौजूदा वक्त में कोरोना के बयासी हजार से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं। यहाँ पिछले 24 घंटों में कोरोना के 10,000 से ज्यादा केसेस मिले हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो पूरी दुनिया में 121 देशों में एक महीने में ओमिक्रॉन के 3,30,000 से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं। अभी तक ओमिक्रॉन से 60 लोगों की मौत हो चुकी है। भारत की बात करें तो यहाँ अब तक ओमिक्रॉन के 961 केस सामने आ चुके हैं। इनमें से 320 मरीज ठीक भी हो चुके हैं।
आज साल 2021 का आखिरी दिन है। कोरोना पाबंदियों के चलते कई राज्यों में नए साल का जश्न फीका रहेगा। इस बार भी नए साल 2022 का स्वागत उस तरीके से नहीं कर पाएंगे जैसा पहले किया करते थे। भारत के अलग अलग राज्यों में कई सारी पाबंदियों के बीच नए साल का स्वागत किया जाएगा। कई राज्यों ने एहतियातन नाइट कर्फ्यू रहेगा। दिल्ली से महाराष्ट्र तक इन राज्यों में लागू ये पाबंदियां जान लीजिए। दिल्ली में येलो अलर्ट जारी किया गया है। ओमिक्रॉन के खतरे के कारण रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू जारी है। उन सभी व्यक्तियों की आवाजाही प्रतिबंधित रहेगी जो छूट प्राप्त श्रेणी में नहीं आते। शराब की दुकानों का समय घटाकर रात 8 बजे तक कर दिया गया है। सिनेमा हॉल बंद रहेंगे। इसके अलावा रेस्तरां में 50% बैठने की क्षमता के साथ ही चलाने की अनुमति है। महाराष्ट्र सरकार ने सार्वजनिक स्थानों पर 5 से अधिक व्यक्तियों को रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक प्रतिबंध किया है। किसी भी बंद या खुली जगह में नए साल के जश्न के कार्यक्रमों पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। uttar pradesh में भी नाइट कर्फ्यू लागू है। शादी विवाह आदि सार्वजनिक आयोजनों में कोविड प्रोटोकॉल के साथ अधिकतम 200 लोगों के भागीदारी की अनुमति दी गई है। Uttarakhand में भी नाइट कर्फ्यू लागू है। स्वास्थ्य जैसी आवश्यक सेवाएं, स्वास्थ्य कर्मियों को लेकर जाने वाले वाहन, एम्बुलेंस, डाक सेवाओं की आवाजाही को कर्फ्यू से छूट दे दी गई है। कर्नाटक सरकार ने नाइट कर्फ्यू के साथ सार्वजनिक स्थानों पर नए साल से संबंधित सभी कार्यक्रमों को प्रतिबंधित किया है। वहीं भोजनालय, होटल, पब, क्लब, रेस्टोरेंट को कुल क्षमता के पचास फीसदी के हिसाब से संचालन किया जाएगा। केरल सरकार ने भी ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे के बीच राज्य में नाइट कर्फ्यू लगाने का फैसला लिया। रात के समय नए साल के जश्न पर प्रतिबंध रहेगा। पब, रेस्तरां, बार साठ प्रतिशत क्षमता के साथ चलने की परमिशन है। गुजरात के आठ शहरों अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत, राजकोट, भावनगर, जामनगर, गांधीनगर और जूनागढ़ में नाइट कर्फ्यू रात ग्यारह बजे से सुबह पांच बजे तक लागू रहेगा। हरियाणा सरकार ने भी नाइट कर्फ्यू लगा दिया है। इंडोर और खुले स्थान कार्यक्रमों में अधिकतम लोगों की संख्या को क्रमशः दो सौ और तीन सौ लोगों तक सीमित कर दिया है। असम सरकार ने निर्देश दिया है कि राज्य में अब इकतीस दिसंबर को नाइट कर्फ्यू नहीं होगा। नए मानक संचालन प्रक्रिया के अनुसार रात साढ़े ग्यारह बजे से सुबह छह बजे तक रात का कर्फ्यू लागू रहेगा। हालांकि इकतीस दिसंबर की रात को लागू नहीं होगा। मध्य प्रदेश में नए साल से पड़ने वाली कड़ाके की ठंड एक बार फिर से लोगों को डरा रही है। मौसम विभाग ने राज्य में शीतलहर के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की ओर से जारी अलर्ट में घना कोहरा छाए रहने और ओस पड़ने की संभावना जताई गई है। आईएमडी के एक अधिकारी ने कहा है कि राज्य के कुछ हिस्सों में शीतलहर चलने की पहले ही शुरू हो चुकी है, क्योंकि गुरुवार सुबह चार जिलों रायसेन, धार, ग्वालियर और गुना में न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। विभाग के अनुसार शुक्रवार सुबह से शुरू होने वाले अगले दो दिनों में ग्वालियर, रायसेन, सिवनी और सागर सहित आठ जिलों के अलग अलग स्थानों पर शीतलहर चलने की संभावना है। शुक्रवार सुबह से शुरू होने वाले अगले दो दिनों में भोपाल, जबलपुर, रायसेन, दतिया और मंडला सहित तेईस जिलों में अलग अलग स्थानों पर कड़ाके की ठंड पड़ने का एक और येलो अलर्ट जारी किया गया। पिछले चौबीस घंटों में प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस रायसेन, धार, ग्वालियर एवं गुना में दर्ज किया गया है। वहीं दूसरी तरफ uttar pradesh के कई हिस्सों में बारिश के बाद ठिठुरन बढ़ी है। बता दें कि पहाड़ों पर बर्फबारी का असर पूरे देश पर पड़ रहा है और दिल्ली से लेकर पंजाब तक एक बार फिर शीतलहर की चपेट में है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर, लद्दाख के आसपास के इलाकों पर बने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पूर्वोत्तर राजस्थान में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है।